जय श्री कृष्णा साथियों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल यादव सरकार में। यादव समाज के इन सितारों ने कर दिया कमाल, देश भर में हो रही है चर्चा। यादव समाज के चार बच्चे बने लेफ्टिनेंट। जी हाँ, चार बच्चों का चयन लेफ्टिनेंट पद पर हुआ है। इन सभी यादवों ने यादव समाज की सैन्य परंपरा को आगे बढ़ाने का काम किया है और अहिरवाल का नाम रोशन किया है। साथ ही साथ युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत भी बने हैं। कहते हैं जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। डरना नहीं तुम यहाँ किसी भी चुनौती से, बस तू ही सिकंदर है सारे जहान का। इसे करके दिखाया है हमारे समाज के सितारों ने। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सभी भाई इस वीडियो को सभी यादवों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे। चलिए फिर इन सभी यादवों से आपका परिचय कराते हैं। सबसे पहले नंबर पर बात करेंगे प्रीति यादव जी की। जब बात देश व समाज का नाम रोशन करने की हो तो हमारी समाज की बेटियां भी कदम से कदम मिलाकर चलती है। ऐसा ही हमारी बेटी प्रीति यादव ने करके दिखाया है। वीरों की भूमि अहिरवाल के गांव जोनियावास निवासी बेटी व गुरुग्राम के बादशाहपुर गांव की भांजी प्रीति यादव ने सेना में बतौर लेफ्टिनेंट के पद पर सेना में चयन होकर क्षेत्र का नाम रोशन किया है। बादशाहपुर के लोगों तथा उनके परिजनों ने गुरुग्राम के एम्बियंस मॉल से लेकर बादशाहपुर तक प्रीति यादव के लिए मेगा रोड शो निकालते हुए प्रीति यादव का भव्य स्वागत किया। बादशाहपुर क्षेत्र के लोगों ने प्रीति की उपलब्धि के लिए फूल मालाओं के साथ प्रीति यादव का स्वागत किया। प्रीति यादव ने हजारों यादव बेटियों के लिए रास्ते खोले हैं। हम सभी देश भर के यदुवंशी प्रीति यादव जी के उज्जवल व सफल भविष्य की कामना करते हैं। अब बात करते हैं मुकुल यादव जी की। हरियाणा के रेवाड़ी जिले के गांव जोनावास के मुकुल यादव भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट बने। जब लेफ्टिनेंट बनने के बाद गांव में पहुंचे तो जोरदार स्वागत किया। मुकुल यादव अपने गांव के पहले लेफ्टिनेंट बने हैं। हम सभी देश भर के यदुवंशी मुकुल यादव जी के उज्जवल व सफल भविष्य की कामना करते हैं। अब बात करेंगे मोहित यादव जी की। हरियाणा के चरखी दादरी जिले के मोहित यादव का लेफ्टिनेंट पद पर चयन हुआ है। चरखी दादरी के वार्ड नंबर 16 निवासी मोहित यादव के देहरादून आईएमए में आयोजित पासिंग आउट परेड में लेफ्टिनेंट बने। लेफ्टिनेंट बनने के बाद जब वे घर पहुंचे तो मौजूद लोगों ने दी बधाई। आपको बता दें कि मोहित यादव के पापा भी फौज से रिटायर्ड है। हम सभी देश भर के यदुवंशी मोहित यादव जी के उज्जवल व सफल भविष्य की कामना करते हैं। अब बात करेंगे कपिल यादव जी की। अहिरवाल महेंद्रगढ़ के गांव आकोदा के कपिल यादव का लेफ्टिनेंट पद पर चयन हुआ है और जब कपिल यादव लेफ्टिनेंट बनने के बाद अपने गांव पहुंचे तो ग्रामवासियों ने गांव आने पर किया जोरदार स्वागत और गांव के मंदिर में हवन में भंडारे का आयोजन भी किया। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस गांव को फौजियों का गांव भी बोला जाता है, क्योंकि हर गांव में फौजी है। कपिल यादव के पिताजी भी सीआईएसएफ में है। गांव के लोगों ने ahir Regiment पर भी चर्चा की। हम सभी देश भर के यदुवंशी कपिल यादव जी के उज्जवल व सफल भविष्य की कामना करते हैं। ahir Regiment राष्ट्रीय रक्षा हेतु बलिदान के लिए। तो ये थे हमारे समाज के सितारे जिन्होंने समाज का नाम रोशन कर दिया। आप सभी को इन सभी के बारे में जानकर कैसा लगा comment कर कर जरूर बताएं। हमारे समाज के लिए बहुत ही गर्व की बात है, एक साथ चार बच्चे लेफ्टिनेंट बने हैं। और आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी यादव इस वीडियो को देखकर प्रेरणा ले सके। जय श्री कृष्णा।